शिमारू मुवीज से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब आप के बेल आइकन को प्रेस करें करेंज से जुड़े रहने के लिए रहने को असार भाइकन करें हुआ अपरे, हुआ आपरे, हुआ हुआ पाल, मुझे पाल, मुझे जुड़तो मैं ठीली जानते दूगी अपरे, चाहिए इस वाधने दूगे यहां सब ठीक होकम चलता है, समझेए? तुम मुझे यह दो किसे लायो? यहारे चेट, यहारे बास रहा! यह मत भूलो सरी, ना कि मैं तुमारी कंपणी का बास हूँ तुम बास नहीं, तुम कुत्य हो! अगर मुझे तुमारे बार में ज़राव हो रहाद में, विजयोगी का बासि रहा हो विजयोगी का ब मamment का बास हो चेटावी यहाँ यहारे ख़ distributor में यहारे यहारे विविश नहीं यहारे ख़्स्ट टुम विविन जरीना, जो हो गया सो हो गया जिमी की कमपनी में काम करने वाले लड़कियों के लिए कुछ उसूल होते हैं जो हम सब को निवाने पड़ते हैं आज से तुम हमारी कमपनी की पर्मनन में मर बन गई हो और तुम्हारी तंखा पांच सुर रपे बढ़ा दी हुए अब तुम्हारे लिए एक ही तुकाम रह गया है कभी-कभी मुझे और मेरे दोस्त खोखा को खुश कर देना जाओ, अब तुम उस कमरे में जा सकती हो बस इतना ध्यान रखना खोखा हमारा ही पार्टनर है हुपा हमिरा झाल अब लूमून कभी कभी धिस कि अ councilsалась आटार दो फ्सक्वेओर मंझे देजरिए च्त्व परनजर अीड सके लार다면 लो प्रश हम संटी खरो नॉसंब इन्हें प्लू मून कभी,कभी शोग। ऑज़ की साला खबर शहर के करूरपदी से जिनके के बेडे जिमिपत बलातार और फूल का इजाम आज की दाजा कबर आज की अदलत में जिनके के खिलाफ सरकारी वकील विश्वनाथ शुनत, शुनत, शुनत अब अब जाएगा के सुनने में दोस्त, देखो सेट जी एंड के ने अपने बेटे को बचाने के लिए मुलक के छे बड़े बड़े वकील बलवाए हैं अरे यार छे बनाया साथ, एक ही वकील काफी है, जिसका नाम है विश्वनाथ लगी बीस-बीस की दिनाध मेरा विश्वनाथ पर पर प्र भीस ही बश्वनाथ पर विश्वनाथ 1 का डस्भा नहींगे विश्वनाथ 50 रुपे एक के दो 100 रुपे विश्वनाथ के ऊपर मेरा 200 रुपे जीन की पड़ यही है सेट जीन के बड़े रहीसान अठाट लगते हैं कर चुपे जीन के बड़े लगते हैं तो बिश्वनात में आपके यहां कॉंची चीज है बिश्वनात देखने के नहीं, सुनने के चीज है श्री गुवर्धनलाल करोडिया उर्फ जी एनके के बेटे निस्टर जीमी उर्फ जम्चूचं करोडिया ने जी एनके वाश कंपनी में काम करने वाली एक टाइकिस्त लड़की को किसी बहाने खंडाला ले जाकर सेज उक्राज के बंगले में उसने और उसके साथ ही जो फरा अबा बोला और बाद में उतका खत्ल कर दिया वाँ यॉर्णर सारे शहर में इस केस का जितना शोर है उतना ही ये केस कमजोर है शेर जी के चंड दुश्मनों की बनाएवी साधिश का परदाफाश करने के लिए मैं इस केस से मुतालिक कुछ लोगों से पूस्ताच करना चा उस पार्टी में उनके पार्टनर सेट पुखराजी और पॉलिस कमिश्नर श्री एस के महंता शामिल तो सबसे पहले मैं सेट पुखराजी से कुछ सवाल पूछना चाहूँगा सेट पुखराजी जिस बंगले में वो पुखर हुआ वो बंगला आपका है और जी हां बिलकुल मेरा है और मैंने उसके अपने आराम के लिए बनाया शिवाए मेरे वहाँ कोई जाता भी नहीं है मिस्टर जीमी ने कभी आपके बंगले में जाने की कोशिश की वकील साम्स्टर जीमी सेट गीन के करता है उसके बास वोटलों और बंगलों की कोई कमी नहीं मेरे तो खैल है कि इसने मेरे बंगले की शकल तक नहीं देखी तरस पॉइंट तो फिलो हसीना मिस्टरीना आपके मेरे बंगले में कैसे पहुंची कि विलार्ड मैं वकीर साथ से दर्खास करूँगा कि यह सवाल वजाए मेरे अगर मेरे बंगले के चौकी जाथ बिहारी से किया जाए तो बहुत बहुत है मिस्टर विश्वनात आपको इनसे कुछ सवाल पूछना है जी नहीं आगे आगे देखिये होता है क्या कुछ शाम बंगले पर एक साहब और रखती आए बोले हम सेट के आदमी हैं रात को यहीं ठैरेंगे बिहरी उन मेम साहब के साहब जो साहब आये थे उन्हें पहचान सकत वह साहब जो सामने खड़े हैं वह तो नहीं है नहीं नहीं वह तो काफी हुच्छा लंबा पतला दिवला आदमी था ठीक है तुल्डा सकते हो हाँ अगर विश्वनात साहब कुछना चाहें तो जिने यह पसद्धियनके के पिट्टू में सब ड्रामा बना के रखा है तो विश्वनात सवाल क्यों नहीं पूछता है मिस्टर लाल कतल की रात उस बंगले में जरीना की उस आदमी से काफी हाथा पाई हुई और उसी जगह पर पुलीस को एक फटी ही कमीस का कालर मिला कि यह कॉलर जिमी के रावा किसी और का नहीं आपका इस बारे में क्या कह रहा है यह ऑनर माना स्कॉलर का साइज वो कैसे कह सकता है कि ये कॉलर जिमी की कमीस का है मिस्टर विश्वनात आपको इस बारे में क्या कैना अगर आप इजाज़त दें पहले मैं अपना सवाल खत्म कर लूँ ठीक है आप अपना बेयान जारी रखी अपन तो दो सब रुपए जित गया प्यारे क्यों अब तो विश्वनात के कॉलर का पॉइंट भी मार खागया यार मगरे भाई धंडा क्यों गया यहां की एक और्गनाइज़ेशन ने जिमी के बुलंद कारणामों पर एक फिल्म बनाई है हम बकीलों की यह दर्खास तयात से कि वो फिल्म अदालत को यहां अभी और इसी वक दिखाई जाए ताकि अदालत को पता चले कि मिश्टर जिमी ने समाज अपने देश के ले क्या क्या नहीं किया खरीब बस्ती से लेकर विदेशी कमपनियों से रिष्टे कायम करने वाला यह भूनहा नौजमान क्या ऐसी जलील गंदी घटिया हरकत कर सकता है ठीक है अदालत तुम्हें यह फिल्म देखाने की इजाज़त देती लेकर तुम्हें विदेशी के लेकर सकते है कि उनके पास तो कई पॉइंट है विश्वनाथ के पास एक भी नहीं अरे अभी ठेरो तो यार अभी विश्वनाथ कहा है मिस्टर विश्वनाथ इससे पहले के अदालत किसी नतीजे पर पहुंचे अदालत आपका बयान सुना चाहती आप को कुछ कहना है जी हां जी हां अफ अफ अच्छ आप और अप जी अवार मेरे दोस्त मिसर दी फिलाद जो इस मुल्क के बहुत ही हुनार और समस्थधार वकील है इस केस को बड़ी ही खुबसूरती के साथ बड़ी ही समस्थधारी के साथ पेश किया उनके प्रेजन्टेशन में एक असायल था, एक मात थी लेकिन खुबसूरती ये, कि केस की सच्चाई, उसकी गहराई, उसकी भावनाओं को कोई अहमियत नहीं दी गई किसी ने किसी आखोन कर दिया, कोई बात नहीं इस बात की अहमियत सिर्फ इतनी थी, जिस तरह से हस्पताल में किसी मरते हुए आदमी की वहां के वाट बॉय के सामने होती है इस बात की अहमियत सिर्फ इतनी थी, जिस तरह से फासी पे चड़ने वाले किसी आदमी की, वहां के जलात के सामने होती है इस बात की एहमियत सिर्फ इतनी ही थी जिस तरह से शम्शान घाट में चिता के जलने और लोगों के रोने की वहां के चौकिदार के सामने होती है ठीक यही एहमियत एक विद्वा गरीब औरत की एक लौती मुलाजिम जवान बेटी के कतल हो जाने पे हमारे खाबिल दोस्त मिस्टर डीपी लाल ने अपने दलील में दी क्योंकि श्री जीन के सेट और उनकी संतान इस देश के चिराग है और वो लड़की एक बुझा हुआ मिट्टी का दिया ये फिल्म अदालत में दिखाई गई लेकिन अगर यही कतल किसी गरीब ने अपने घर की यान बचाने के लिए सेट जी के बेटे का किया होता तो मुझे यकीन है कि उसे अपनी एक अच्छाई का शायद एक फटा सा सार्टिफिकर्ट भी पेश करने की अजाज़त नहीं दी जाती क्या मैं अदालत से पूछ सकता हूं कि किस बिना और किस कंसिडरेशन पर ये फिल्म अदालत में दिखाने की अजाज़त दी गई क्या इसलिए किस अंधेरे में मिस्टर जिमी के सारे काले कारणामों को गमनाम कर दिया जाए ये फिल्म अच्छी थी बहुत अच्छी थी लेकिन क्या मैं अपने काबिल दोस्त मिस्टर डीपी लाल और उनके सहियोगी वकीलों से पूछ सकता हूं कि वो फिल्म कहा है जहां मिस्टर जिमीर रात भर अपने दोस्तों के साथ जुए और शराब में मस रहता है वो फिल्म कहा है जहां इसके बंगले में होने वाले जश्टों में वे शौप और लाकों रुपे रदी कागस की तरह फैक दिये जाते है और वो फिल्म कहा है जहा नहीं ओफिन वो फिन ना है ना मिलेगी ना कभी दिखाई जाएगी इसलिए कि मिस्टर जिमी सेट जी एन के का लड़का है और वो एक टूटे हुए जोपड़े में रहने वाली लड़की जिसकी एक महीने की तंखाम मिस्टर जीमी के कुटों का एक दिने खाने खर्चा आए मैं कोई मैं कोई खरीबों की जजबात या उनकी तक्रीफेटाने की कोशिशे नहीं कर रहा है और नहिकोई में मेर्गों के खिलाफ है मैं सिर्व उन अमीरों के खिलाफ है विए या उनर तो यह समझते हैं कि पैसे के जोर से वे खानून तक को खरीच सकत bags हलाके नहीं हर्गेज नहीं यहां सिर्फ दोई कि आदमियों के जाच होती है गुनागार की और बेगुना की फिर यह सबूत यह गवाई यह दलील यह बात किस लिए मिस्टर प्रेसीक्यूटर अदालत यह महसूस कर रही है कि आप जरूर इसे जाच जजबाती हो रहे हैं मिस्टर लाल के दियोए सबूत गवाई और दलीलों को आप नदर अंदाज करना चाहते हैं यह केस बिलकुछ सच्चा है बिलकुछ खरा है इसका सबूत अब तक मेरे पर सॉलिड नहीं था लेकिन अब पक्का हो चुका है तो क्या मैं भी अदालत से इस बात की दर्खास कर सकता हूं कि मिस्टर जिमी की और अंगीन फिल्म एक बार फिर से चलवाई जाए प्राव प्राव जाए लेको भुवर रजग मंगा एका उसा कि अर्वार, शुखा कि अर्वार अर्वार, जो हुआ है, यू अर्यू जुखा। झाल गला फृड़ कि आपई लेका जा प्रुड़ लीका मंगा है जुखा कि अपट पिए निए जुखा अर लेका प्र निए इसे जिमी की डासों हमेशा वलका सा दर्द रहता है और उनकी खास आदत में कि या खाना खाने के बाद अपने दाटों कोच आजी की खास पिन से साफ करते हैं और वह चाली का पिन रखने के लिए उनकी हर कमीज की हर कॉलर में एक खास जगर बनी होती है देखे रोनर वैसा ही एक पिन आपके सामने है जो उनकी कॉलर है पड़ा था वैसा ही एक पिन जो सामने फिल्म पर दिखाई पड़ रही है केस के हालात और शकल की अचानक तद्दिली की वज़ा से अदालत कल तक के लिए मलत्वी की जाते है बेटा विश्वनात हम गरीब लोग तुम्हारा कर्स कैसे चुका सकते हैं आप फिकर ने कीजिए माजी हम यह के जरूर जीतेंगे आखिर आप भी तो हमारी मा की तरह है ना अल्ला करे मेरी उमर तुम्हें लग जाए बेटा भगवान तुमने विश्वनात के पिता को जो शक्ती दी थी उससे बढ़कर मेरे विश्वनात को शक्ती देना बस उसकी एक चिंता दूर कर देना भगवान मुन्नी का प्याद जल से जल कर देना तुमसे किस ने कहा मा की मुन्नी की व्या की चिंता मुझे है, उसके भागी में जब लगन होगा, हो जाएगा मैं जानती हूँ बेटे, एक भाई के लिए जवान बेहन कितना बड़ा बोज होती है जो उसे पसंद करते हैं, वो दहज मांगते हैं और जो तहज नहीं चाहते हैं, वो उसे पसंद नहीं करते हैं उसके सामने ही उसे अपाईच कहे कर चले जाते हैं मेरी तो कुछ समझ में नहीं आता बेटे, मुनी का अब क्या होगा मात, तुम्हारे यही आँसों मुझे अच्छे नहीं लगते मुनी का सहारा उसके सिर्फ दो बैसाखिया ही नहीं उसका भाई विश्वनात भी है उसके सारी खौईशें, सारा सपना मैं पूरा करूँगा कैसे करेगा बेटे, इतनी से आमदानी उसके इलाज के लिए 15-20 हजार रुपे कहां से लाएगा मा मैं कहीं से देखा न, तुम्हारी यही बाते मुनी को और कंजोर करतेंगी यह मैं क्या देख रहा हूँ इंस्पेक्टर प्रताप नात की बेटी आज अपने उपर तरस खा रही है बापाद मुझे मार क्यों नहीं डालता मुझे शादी नहीं करने नहीं करने मेरी बेहन बिलकुल शादी नहीं करेगी मैंने मा को भी मना कर दिया कि अब लड़का लड़की देखने कोई ड्रामा नहीं होगा मेरी बेहन अपने पाउँ पर खुद खड़ी हो मेरा मतलब है कि तुम पड़ी लेखी हो बीए पास हो खुद खाकमा सकती हो तुम किसी पर बोच क्यों कर बनोगे क्यों बनोगे पेटे कुछ लोग तुम्हे बाहर मिलने के लिए आये हैं अब तुमने इस रुलाया है चुब भी तुम्हे करा मुन्य मा आदाब बजा लाता हूँ उजूर खाकसार को जोल जाल कहते हैं कहां से हैं आप लोगों ये क्या है नाचीज एक छोटा सा तोफा लाया है शहर की मशूर हस्ती जी एनके सहाब की तरफ से पैगाम दे जा है इस पैटी में इतने नोट हैं जितना तुम्हारा वदन है कलादालत में जिमी का बचना बहुत जुरूरी है रात नहीं समझो जितनी बड़ी तुम्हारी पैटी है उतना बड़ा मेरा घर नहीं एक बाप की भावना को न समझता तो तुम्हें रिशुत के जुरूम में जेल भजबा देता पच्चा है बेवा हूं है तो आटाटी है जाँगो कल ग्यारा बचकर 30 मिनट पर जिमी की जिन्दगी और मौत का फैसला जड़ साहब करेंगे और 11 बचकर 35 मिनिट पर विश्वनात की जिन्दिगी और मौत का फैसला हम करेंगे याने के कोट के बाहर ही से जी आज एंगो फैसला सरे मैदान में हुआ करता है तुम हो गए और तुम्हारी टेलेसकोपिक बंदू पुराने कपड़े अपने खरीब दोस्तों या अपने नौकरों में बाण गया हूँ मुझे मालूम था यह कहानी भी अदालत के सामने पेश की जाएगी इसे लिए कल सेशन के बाद मैं और पुलिस कमिशन मिस्टर इसके महंता सारा दिन सारी रात उस आदमी के तलाश में रहे जो वारदात के वक्त जिमी साहब के साथ था कि यह वो खुखार आदमी है जिसने पुलिस रिकॉर्ड के मताबिक बारे खून अलग अलग शहरों में किये हैं और जिसे पुलिस अभी तक पकड़ नहीं सकी थी मौका में वारदात पे पुलीस को कुछ माफिया के इंजक्शन्स पिले और साथ में उस खुखार आदमी के प जिस्टर जिमी के इस खास जिगरी खोखार दोस्त को पेश किया जाए जो अब तक फरार था और जिसका नाम है खोखा झाला है इंख सिक्राओंवा श स्थम्काल को वार इंदरने एंष परार घ्रिया गुली स 6 फोबर जिसका प्लों से खास करा लो अब दोग्यां है कर。 कैंथ क्सी prepared वार कि ऑंज कर दो कर दो कर दो का दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल इस केस के पूरे हालाद और जांच परताल के बाद अदालत मिस्टर जिम्मी और जम्शूशन करोडिया और उसके साथी खोका को ताजीरात हिंद की रूसे दफा 306 और 302 के तैर बा मुशकवत उम्र कायद की सदा देती है वान इस इने ब्लूमून कभी कभी करी है Сईनी, सँनी, हां इस इस साथ, वैदी हां इस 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 इसस dryer उर जिम्मी साथ विश्वनाद जैसे आदमी का दुश्मन कौन हो सकता है? सर, मेरा ख्याला है जीन के का आदमी? ने, ने, जिस आदमी के बेटे की जिन्गी और मौत का फैसला हो रहा हो, वो इस वक्त ऐसी हरकत नहीं कर सकता. सर, खोका के आदमी? आँ, यह हो सकता है. कोका को सजा दिल्वाने के बाद, उसके आदमी विश्वनाद के दुश्मन हो सकते हैं. सर, CID और पुलिस दिपार्टमेंट को विश्वनाद के पूरी हफाज़त करनी चाहिए. इसलिए के यह खत्र फिर पैदा हो सकता है. अगर हम ऐसे खत्रों से डर जाएं, तो फिर अपना फर्स कैसे दिवा पाएंगे? लेकिन आपने.. शुक्रिया, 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 ओफो यही कहने आयना आप. No need of thanks. Cigarette? जी नहीं, मैंने ही पीता हूँ. कमाले, आपका काम तो सोचना है. पीते नहीं तो जीते कैसे हैं? देख लीजे, अफीतों तो जीही रहा हूँ. दरसल मैं अच्छी लड़की नहीं हूँ. I'm not a good girl. दूसरों की जान बचाने वाले लड़की को, बुरा कैसे कहा जा सकता है? आरे नहीं यार, वो देख एक्सिजिन था. One minute. अगर मुझे पता चलता, गुली चलने वाली है, तुम्हें सामने थोड़ी आती. लेकिन आपकी हर बात फ्रैंक है, उसमें सच्चाई है. सच में सच्च तो यह है, कि आप जैसा आदमी मैने तो या किताबों में बढ़ा है, या तो फिल्मों में हीरो लोगों को देखती रहती हूँ. मगर जिन्देगी में, जिन्देगी में साला एक भी अच्छ आदमी नहीं मिला. आप काम क्या करती है? डांस. डांस? हाँ, हाँ, पैसे कमाती हूँ, डांसर हूँ ना, सबी बड़े लोगों को जानती है. गोली किस ने चलवाई? इसका अंदाज़त तो आपको होगा ही? जरीना के कातिल का बाब G.N.K. जो कानून भी खरीद लेना चाहता है. उससे आप नहीं उलजें तो अच्छा है. आपका मतलब? ये बात आपके और मेरे बीच रहें. गोली G.N.K. ने चलवाई थी. कोई सुबूत था आपके बस? सुबूत तो अदालत में दे जाते हैं सेट जी. मैं तो आपको सिर्फ ये समझाने आया हूँ. कि जिस दिन खानून और वकील आप जैसे सेटों की धंकियों से डर जाएगा. उस दिन इस देश में इनसाफ नाम की कोई चीज नहीं रहेगी. और फिर दुनिया इस देश को भारत वर्ष के नाम से नहीं जानेगी. अगर विश्वनात आपके करोड रुपे की भेट को ठुगरा सकता है तो आपकी गोली का जवाब देना भी जानता है. विश्वनात विश्वनात किस चीज का नाम है? विश्वनात उस चीज का नाम है जो गरीबी और इनसानियत से प्यार करता है और आप जैसे राक्षसों पे वार करता है वड़े डबल स्टेंडर्ड का अदमिया जैनके तो सिर्फ एक ही काम करता है या आर करता है या पार करता है बहुत हसलत है विश्वनात का खून करने की यह यह लीची मैं आज आप ही के घर में आप ही के सामने आपको अपना हथियार पेश करगा घबराएए नहीं मेरे ही नाम पर चलाएए गोली आत्म हत्ताया केस होगा यह तो कोई आपका मामुली सा वकील भी जिच जाएगा के अंगलियों के निशान आपको निशाना बनादा सकते हैं इसलिए यह लीजे रुमाल जस्वर सिफटी सेग दैंगो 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 दोली भीन की सीना भीन का मेरा इसमें कर्चू नहीं जो कुछ है सो तेरा इस्तनाथ जगह पर तुम खड़े होना उसके नीचे एक तक सब्सक्ता है और उस सब्सक्ते की नीचे घडर है तुम्हारी लाश का पार्सल नीला दूर इस शहर के बाद भेज दिया जाएगा का चीलों कभी वहां आने पर बद्बू आती है आप वो खून कभी नहीं करवा सकते जो जिमी के साथ साथ आपको भी फासी के तखते तक ल अर्वाट कर ना आया तो समझ लेना जी एंक ने मेरा खून कर दिया लाइए पिस्तॉल वापस देजिए आप मंद अपनी अकल से डौलत मंद बन सकता है, मगर डौलत मंद अपनी डौलत से अखल मंद नहीं बन सकता. इसलिए आप बेवकूफ हैं जो इतनी जल्दी नर्मस हो गाए. पुलीस इस तरह के केस दरजी नहीं क्या करती है. ऐसे मामलों में साथ है करती है. जी एन के मेरे आने का मतलब सिर्फ इतना था कि विश्वनाद से लड़ने की कोशिश करना अपने आपको जंजाल में फसाना है और अगर अब भी समझ में ना आया हो तो मेरा पता है 31 एरिश पार्क फोन नमबर 547449 गुड़ नाइप तू स्पार्ट है अब मज़ आएगा जंगो जब कोई इकड़क सुपारी दांतों से न तूटे तो उससे थोड़ी देर पानी में भिगो कर रख देना चाहिए चनाब याली के हर कदम पर मज़र रखी जाए ये मेरे डाडी है दुनिया से चले जाने के बाद लोग इने मशूर संगीत कार फनांडिस के नाम से पहचाने लगे ये वही मशूर प्यानिस फनांडी साहब है जिनके गीत अकसर रेडियो पर सुनने को मिलते है जी हाँ वही बहुत अच्छे गीत बनाए इनों रहे है बीडियो टिफ़न जीआ उनके घीत तो क्या बहुत तक नहीं सुन्ते थे मसीमत वन घही पीस पचीस रुपय के लिए लिए किसी भी पाठी में गाने के लिए तैयार हो जाते तो जलते शलते खकता याए तो चलते चलते ठक जाए तो दुनिया बोखर बन जाए तो आज का सूरज ढ़ल जाए तो कुपान भी बातल जिजली फिर भी चलते जाना सब जब जो जो खुना है बस वो अपनी कला को गरीबी में लिपटाए यही खत्मों गे कला को दॉलत से खरीदा जाता है विश्वनात बाबू कि अपने निर्टकला को खूब बेचा खूब दॉलत कमाई और आश वाराम का एक नया दौर शुरू हुआ मगर आपने कभी यह भी सोचा कि आपके अंदर एक हंदोस्तानी आउरत भी चुपी है यह नंगे पन का डांस यह सिगरेट यह शराप यह सब हालात के कारणा में हैं हालात कौन से हालात हालात शब्द का इस्तमाल बहुती कमजोर और बुजदिल इनसान किया करते हैं जो दुनिया के नजरों से अपने बुराई को छुपाना चाहते और खुद को धोका देते काश आप एक लड़की को समझ बाते हैं जो सिंदगी में अकेली है तनहा है हसती है लेकिन अपनी आहों को छुपा कर और सोनी सोनी हम दोनों अच्छी लड़के नहीं हूं अच्छी बनता सकती है तुम अच्छी मैं अच्छा तो सब अच्छे जी आच्छा में चलता हूं सुनिये क्या है कुछ नहीं सोनी जो प्यार करते हैं उसका इजहार नहीं करते हैं जाओ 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 कि जाओ जाओ जाब जाओ जाओ जली दे जली में दा, हुई जो उनसे मुला सोई में ही में सारी रार थामो रे थामो मेरा हाथ ते रे उड़ने लगे है जज़बा जली में सारी इनसे में Samilस म lighter करतने ले रार श लिड्टाउ भी एसाचा आस Maisis शीमा, हमा इस्टाउ आया दे सावन भीगी हवाई प्यार की मारी उर्जी पेरों से लगाई जाने क्यों मुझे को लगता है ऐसे विंजिन बुंदों में बरसे सचना तो प्यार आवा से हाली की हुआ हुई जो उनसे मुला पा चली रे चली में तो हाँ हुई जो उनसे मुला पा वो तो शर्माते बोड़ा धबराते अपनों से अपने मन की बाते क्यों छुपाते चोर बचा के सबसे कहूंगी चोरी नहीं कि मैंने किया उनसे प्यार आवा से हाली की हुआ हुई जो उनसे मुला पा जाली रे जाली में तो हाँ हुई जो उनसे मुला पा तो हाँ जाली में जाली में जाली नहीं इतने परसों के बाद अदे मिले तो सही शांती बहन राजरानी परतावनात के चले जाने के बाद इस औरत ने जो दुख उठाए हैं और इस कदर अपने दोनों बचों को ग्रेट बनाया है ये सिर्फ शांती बहनी कर सकती है विश्वनात परतावनात के पुरानी दोस्ती के खातर आज तक मैंने तुम्हे कुछ दिया तो नहीं लेकिन आज मैं तुमसे एक चीज मांगने आया हूँ अपने बेटे विजय के लिए मुनी का हाथ मेरा बेटा विजय बंबई के एक बड़ी कमपनी में सेल्स मेनेजर है हर महिने दो हजार रुपए कमाता है यह उनका पोटो है आप भी पसंद कर दीजिए तो हम यह सगाई पकी समझें राज अंकल अंधकार से पूछा जा रहा है कि क्या तुम्हे रौशनी चाहिए ग्रेट शांती बहेन मू मिठा कराओ मिठाई खिलाओ एक बात पूछो अंकल यह घर का सारा ब्योरा आपको दिया किसने अरे वो मीरासी आया था वही जो तुम्हारे कचेरी के बाहर घुमता पिता है क्या ना में उसका गोलू गवा गोलू गवा जच का चूट और चूट का सच बना देने वाला एक ही गवा वह गोलू गवा हर केस का सुल्जाओ मिंटों में गोलू गवा की भीस हरक के लिए एक ही है चोरी के लजाम में 25 रुपाई एक्सिडेंट में 30 रुपाई टकैती में 75 रुपाई जैदात मकान में 100 रुपाई और खून के लजाम में 200 रुपाई पकीलों से परशान लोगों के लिए ताकीद है के वह गोलू गवा से बेट करें अरे गीता पर हाथ रखकर जूटी गवाई और चूटी कसम गाना को यातान गल नहीं वह एक ही कर सकता है और आप लोगों का दोस्त आप लोगों का अमदर्द गोलू गवा अरे गोलू गवा एडवल्यू डी मतबल अडवोकेट विदाउट डिग्री कोई किरा काया आया सेट रती राम मलंग हमें क्या करना होगा काम मुझे बचा ले भाई शादी करके बड़ा पश्ता रहा हूं रामकसम मुझे बचा ले अरे साथ नाम सेथ शादी तो होती है बरबादी इसलिए तो आमने अभी तक नहीं कि गुल यह सो रुपिया गवाई कि एडवांस है अब बस समझ ले कि तुम्हारा हो गया काम अब इदर और खड़े रहकर हमें ना करो बदनाम चलो एक नमबर का है यहां सेट अरे हमें भी तो भरना है अपना पेट है गोलु भाया अरे यह गोलु भाया की कौन सी पैन आ गई सेज अतिराम की बीवी हूं त किसी लड़की के चक्कर मां के मुझे तलाग देना चाहते है अब यह हमें नहीं मालूम हमारा तंदा गवाई देना तू ज्यादा पैसे दे उन्होंने तो एक पैसा भी नहीं छोड़ा मेरे पास चुम्हें वकील कर सकूँ यही तो मुसीबत है यहला फड़ अपने पते के कि गवाई देने चले आते हूं साथ बचन महाराज बात अरसल यह सरकार के गोलू एक मलंग तड़ंग गलियों में सड़कों में फुट पाथ पर सोने वाला एक आवारा बेकार आदमी है अब बेकार आदमी कहीं नहीं बैठेगा उठेगा सोएगा और पिर कल्जुक के जम करो और यह बता कि तुम्हारे पड़ास में रहने वाले को विद्याति के साथ रती राम की पत्नी शिर्मती शांती के नाजाएस तालुकात हैं आंखी तो आंखें होती हैं वकील साथ इन आखों ने कुछ देख लिया जो यह गवाई देने भी यहा ना पड़ा परसो पहली की अब्रा einzelी में व्रस्थी में देखा पूछिये क्या देखा जी मैंने देखा कि टैकसी में सेच रती राम की खुबशूरत पत्नी खुबसूरत साड़ी पैने, खुबसूरत मेकप की उत्री और चुप चाप सब की नजरे बचा कर पड़ोच की स्वीडियों से उपर चड़ गई लाओ जी मैंने शक हो या, मैं भी उपर चड़ गया उपर चड़ कर पता लगा कि दर्वाजा अंदर से बंद लेकिन दर्वाजे की धीमी-धीमी रोशनी से, चान्ती की धीमी-धीमी हसने की आवाज आ रही थी अना, ठहरो नभी जल्दी के अभी तो मैं आई हूँ, इतने में लड़के ने रेडियों उचा कर लिया सब हूँ, हाँ, हाँ, बंद हो गई, इतने में तूं, रोशनी बाया, अंधेरा, मेरा दिल धड़क, धड़क, धड़क में लगा, सोचा, क्या शादी शुदा आरते भी ऐसी हो सकती है, छे, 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 ये देखने के लिए कि अंदर क्या हो रहा है, मैंने अपनी नाद चाभी वाले छेड में गाड़ दी और इतने में धेंधरावादा फेगया धर-धर-धर-धर-धर-धर-धर नीचे गेगया, फिर, पिर, पिर, जप्या, मैं पलं से जमीन पर गिर पड़ा और मेरी आँख उल गेलाओ, तब पता लगा कि मैं तो ये खुआप देख र हुच हो आगे क्या हुआ आगे यह हुआ सरकार कि मैंने अपना ये खुआ बातों ये बातों में अपने दोस्त मलंग को सुनाया और मलंग में इस बात को सच समझ कर सेठ रपी राम को जाकर बताया और यह सेठ रपी राम जो एक नंबर का याशर्प पद्माश आदमी है तो गोलू। तुने मुझे धुका जिया। गोलू पापे, तुमने जो असान मुझे पर किया है। ओ छाज न पोले बादशा, हम तो तेरे फैन हैं। ओ असान तो जो शांती बेहन ने मुझे पर किया है। तुर जो इन गरीब लोगों पर कर रहा है, उसके सामने तो यह कुछ भी नहीं है। एक बार मुन्नी की शादी हो जाने थे, उसके बाद तेरी शादी फिट। मेरी शादी? ओ हाँ वे, यह चक्कर भी तो मैंने ही चलाया है। चक्कर? देख, देख, आगे, नहां भी सोना और कोडी भी सोगी। सोनी? हाँ, सोनी को तुम जानते हुगा, इसको तो मैं बहुत पहले से जानता हूँ। बहुत ही अच्छी कोडी है, बहुत ही चंगी कोडी है। लेकिन एक बात का ख्याल लगना, मैंने इसे जूट कहा था कि तुमने इसे यहां बुलाया है। याले तुम जूट बनना छोड़ोगे नहीं। जूट भी बोलता है नहीं। वापे, गरा काया। दंदा बिजनस है, जल भाई, जल। केस्टो दादा? हां!, केस्टो दादा, गोलूने मेरे साथ धोका किया है 나 अब देखो, उसका कैसा धोकला बनता है। शाला, सारी गवाही भूल जाएगा। और दर गया गल असली बाप का बेड़ा है तो बार ने कर हाँ थन पाग तु दो न आओ पूतो भलो कान केस्तो दादा आब या तरसल गल ने या केस्तो दादा कि ये तो तेरे और मेरे बाप को भी पता नहीं था के वो भी असली बाप के थे या नहीं तुने हमसे पैसे लेकर अदालत में उल्टे हमारे खिलाव ये गवाई दी कि हमारी बीवी अच्छी है और हम बदमाशे तो क्या तु अपनी शराफत के ये चार-चार फुटे साथी फिकेट लेकर आया है देख गोलू सेठ रती से दुश्मनी बहुत महेंगी पर जाए गया अच्छाड़ सेठ तेरी नगरी में सस्ता मिलदा ही क्या है गोलू क्या केश्टो दादा की मौजूदगी इस बात का इशारा नहीं कि तुझे कोर्प में अपना ब्यान आया है ना इनको तो मैं बच्पन से फाइटिंग सिखाता आया हूं और पच्छी साल ता कीता किया फाइटिंग ही तो कीती है अब छड़ दिती है अरे ये अरे गैरे नतु खैरे मेरे साथ क्या लड़ेंगे बिचारे अच्छो पॉय चिलाने वाले में दम कम होता है केश् गोलू दादा हुआ करता था और आज तक किसी शेर के पुत्तर में इतनी हिम्मत नहीं हुए कि इस उलंपिक शील्ड को मुझसे चीन सके ले एक कोशिश तू भी कर ले चाल भाई चुकू लावाई ऐ रेया सिक्का गोलू के चक्कर में गोलू को अराना है तो ये सिक्का ज तो भेज उन शक्कों को चुकन है जो बेटा ठीक है ना पोस्ट क्लास अंगद्ध पैरी आप तर ला ला जोर ला आपने डादा को समझा क्यूं मेरे पाउं पड़ता है और पड़ नहीं है तो जाके तेरी नेक बीवी के पाउं पड़े हाँ शवादू चल करका जादाK करका पर प अजादा पता है । करका जहीं ही रड़े र다ट पुलिष, रिपर्टेर रो, रिपर्टेर रो! बटनाम, स्री भाश गुरू गुलू भाया सॉरी मेम साथ, इस वक्त वाड़ी कोई सेवा नहीं कर सकता, मेरी ट्रांसफर का टाइम हो गया है मगर तुम क्यों परेशान होती है, अरे ये तो चलता ही रहता है, कभी अंदर, कभी बाहर सोनी, विश्वनात को कहना, कि अगर मैं जेल से जल्दी छूट गया, तो मुन्नी के मामे की रसम मैं पूरी करूगा, नहीं तो वाय गुरू तेरे खेलने आ रहे, चल भाई थाने दारा, ले चल दूजे कर आपकी शिपिंग कंपनी के मैनेजर, राज किशन महता के लड़के की शादी पक्की हुई है, उसी उपलक्ष में आपको ये लड़्डू फेजे, वरे गुड, वरे गुड, उनको हमारी मुबारबाद देना, किनकी लड़की है, अजी वही बिश्वनात लखील है, ना, उ वाले लड़के को एतनी बड़ी नौकली किसना दी, G.N.K. ने, तुमें अपने करियर पसंद है, अपने लड़के का फविश्वनात पसंद है, इसके तुमें फैसला भी, और इसी वक्त करना होगा, कि तुमें कौन पसंद है, G.N.K. या विश्वनात, G.N.K. या इतनी बड़ी भीजती, नहीं बेटे, अब बुन्जी की शादी कहीं नहीं होगी, लोग तरे तरे की बाते करेंगे, भगवाल जाले अब क्या होगा राचा साहब, आपने ऐसा क्यों किया मैं मजबूर हूँ, मैंने अपने बेटे को इतना पढ़ाया लिखाया, तुम हमें दे भी क्या सकते हो आप अपने धरम इमान की कसम खाकर कहिए, आपने दहेच की कभी कोई बात की भी थी जो हुआ सो हुआ, सारांश यह है कि हम तुम्हारी निकम्मी बेहन को नहीं अपना सकते एक्स्क्यूज मी मिसेज राच मैता आपने तो कह दिया कि जो हुआ सो हुआ और मेरी बेहन के साथ इतना बड़ा अनर्थ हो गया मगर इतना जरूर याद रखिएगा के इतने बड़ी जलालत साइने वाला भाई आप लोगों कोट की दिवारे भी दिखा सकता है तुम हमें धंकी दे रहे हो आपने हमारी बेहन को आसमान पे लाकर जमीन पर पड़क दिया उसके जिंदगी बर्बाद करने वाले को मैं कभी चैंस नहीं बैठने दूगा मिस्टर राज मेहता साइंक्यू वरी मुच और गुडबाई आप चिंता मत कीजिए मैं खुद विश्वनात भाई साब से मिल लूँगा और उन समझा दूँगा कि दहेज वेज की कोई बात नहीं क्योंकि शादी मुझे करने हैं ना के मेरे डैडी को विश्वनात बहुत खुद्दार इंसान है उन्हें यह नहीं पता है कि मैं आपके पास आई हूँ आज शाम को मैंनुन अपने घर बुलाया है अगर आप यह आजाएं तो आमने सामने बैटकर घलसा मी दूर हो सकती है ठीक है अब इस टाइम के बाद मैं किस वक्त भी आपके घर होता आऊंगा मैंने आपसे कहा ना आज रात में कोई शो करना नहीं जाती यह हमारे होटल की इज़त का सवाल है मैडम विदेश से एक बहुत बड़े डालेगेशन को पार्टी दे जाने वाली है और आप यह मत भुलिए कि आपको आर हमारा कॉंट्रक्ट है हम जब चाहें आपको डांसिंग शोगली बोलवा सकते हैं लेकिन आज मेरी खास महमान आने वाले हैं आपको आना ही पड़ेगा प्रीज मैडम क्या मुसीबत है जॉन विश्वनाजी और एक विजे बाबू आने वाले हैं नहीं, विश्वनाजी ज़रा देर से आएंगे आप ये लीजे ये क्या है? ये 10,000 रुपय है 10,000? विश्वनाजी ने कहा था आपके पास देने के लिए ये क्यों सारे रुपय है? क्या है अपने दामोदर सेठ है ना उनसे विश्वनाजी ने उधार लिये थे उननी बहन का इलाज जो कराना है अच्छा, मैं चलता हूँ लिकर चलता क्या हूँ सनी? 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 सूम लव खम . कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, कि ना किए का दो कर दो किष्maными कर दो Soni? कर दो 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 झाल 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 एलो पुलिस स्टेशन मैं विश्वनात बोल रहा हूं इस वक्त मेरी घड़ी में छे बच कर और तालिस मिनट हुए हैं यहां किसी का खून हो गया है आप बोल का से रहे हैं आप जुहू से सोनवी के बंगले से बोल रहा हूं हां मेरा नाम इंस्पेक्टर कुंटे है ओके ओके मेरी घड़ी में छे बच कर पचास मिनट आप महीं रुकिए हम लोग अभी आते हैं अलो पुलिस टेशन देखिए सोनी बंगले जुहू पर अभी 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 एक आदमी का खून हो गया है खून से पहले हमने मशूर वकील विश्वनात को अंदर जाते हुए देखा है कर देखा है कर देखा है कि पोस्ट मार्टम के रिपोर्ट के मताबिक विजय मैता फून पांच बच कर 30 मिनट से पहले हुआ था और जब कि मैं वहाँ छे बच कर 40 मिनट पर पहुचा था लेकिन आपके पास क्या सबूत है कि आप 6 बच के 40 मिनट पर पहुचे उस बंगले के नजदीक एक बस है जुरू चर्च जहां बस नंबर 231 छे बच कर 35 मिनट पहुचती है और मैं उसी बस से वहां पहुचाता है लेकिन एक नड़ उस बस कर टिकट अभी भी मेरे बस मौचिद है आपको नज़राना पिश्क कर रहा है चलिए माना कि यह टिकेट उसी बस का है लेकिन यह भी त जबर सकता है मगर इस बस कंड़क्टर को भी पहचान सकता हूं जो उस वक्त उस बस में ड्यूटी पर था ठीक है यह रहानर और यह बाद भी अभी सावित हो जाएगी लेजिए निशना साथ यह चैप अंड़क्टर आपके सामने खड़े हैं इन में से पहचानी और पताईए कि उस वक्त उस बस में कौन सा कंड़क्टर ड्यूटी पर था दाहिली यह और से दूसरा आद में जो खड़ा है उस वक्त ड्यूटी पर वही था यह साथ जो कह रहे हैं वह ठीक है जी है मैं उस वक्त ड्यूटी में था मैं पुख्राज बोल रहा हूं हाँ ठीक है जल्दी बोला क्या हुआ विश्वनाथ खून के इल्जाम से तो बच किया है लेकिन रिश्वत के इल्जाम से नहीं बच सकता क्योंकि हमने उसके एसिस्टेंट शर्मा को खरीद लिया है कि मिस्टर शर्मा जी विश्वनाथ के असिस्टेंट होने के नाते आप यह खबूल करते हैं कि विश्वनाथ ने आपको दस जार रुपए अपने पहुंचाने के लिए दिये थे जी हां वह वह विश्वनाथ जी ने दामधर भाई से लिए और मुझे घर पहुंचाने के मुझे बाद में बता है कि वह पैसे उन्होंने कुछ उनके केस को इधर ने अब हाँ इधर उदर करने के लिए देए शामा तुम क्या रहा हो जहां हम जानते हैं ना हम जो जानते हैं वही कह रहा है उसके सिवा तो कुछ नहीं कह रहा है अलालत को बड़े अफसोस के साथ ये फैसला देना पड़ रहा है कि विश्वनात ने सरकारी वकील होने के नाते जिश्वत कबूल की और कानून के नाम पर धबा लगाया इस जुलम में छै महीने बा मुशकत कायद की सदा दी जाती है बाबा जी जेल यादर ना बड़ा बड़ा फैदा होता है काम करते करते काम करने दी आदत बढ़ जाती है अम अधी पल्वान और काम करकर गे तेरे सेद को तो दो इंच भी फरक नी पड़ा अधे कमर दा कमरा बन गिया है बैज गोलू पापे दर आज वेज गोली होना है सेद कटन दा सवाल ही नी पहगा होना है अधी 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 मेरी आखें थोका तो नहीं खा रही है यह मैं क्या देख रहा हूं रामा इन से राम चला आ रहा है हम पापियों की नगरी में पापाजी है तो विशुनात लेकन यह जहां किस जुरम है वह एक जुरम नहीं जुलम है जुलम और यह जुलम गोलू अपनी आपों के सामने बरदाश नहीं कर सकता पापा लेकन मरने से पहले मैं सारी दुनिया को आग लगा दूँगा अरे कान है वह माई का लाल जिसने इस सच्छे पुरुश्ट को अधकरिये पहनवाई हैं मैं इसका कितनुगा होस जुलम अधकर जाये का लेकुन जाहा लेकिन दूजारा जाथे को नहीं चोड़ेगा अ अधकर बढ़नु अरी रम बंक जड़ा दे शे आंजलर्श और तेरी सत्विश्वा के गोलू की तादत से जादा मदबूत नहीं इस आदमे का आप से क्या रिष्टा है एक इंसान का कार एक ना ना तेक है हाई जिंदड़ी वे यार हाई जिंदड़ी कैसे कैसे रंग ये दिखाए जिंदड़ी कभी हस कभी ये दुलाए जिंदड़ी आसुओं के पिछे मुस्त आए जिंदड़ी हाई जिंदड़ी वे यार हाई जिंदड़ी कैसे कैसे रंग ये दिखाए जिंदड़ी ओ, खुश डेला, खुश डेला, ते उपात में हो ला, मेरे या मित रावे, तुल असाने नो लूणा, तुल असाने नो लूणा, हुआ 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 ह हुआ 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 ह sagt पुह ही रया के काँच प्रभ आप लेगा जाच कभी साच को तो आच नहीं आए रे बोल सचा सचा जूट रख हाउद लाग तूट सचे आदमी से जूटा हार खाए रे तूट सचे आदमी से जूटा हार खाए रे दाग दिल के दाग दिल के दाग दिल के मुहाँ पर तूट भूना मेरे या मित्रावे तूर असाम नहीं दोडा मेरे या मित्रावे तूर असाम नहीं दोडा और भा दो या मेरे या मित्रावी दोड़ा कल सुन मेरी जान कहें गीता ते कुरान फेड़ भलता नहीं है कभी पाका और दुनिया दिवानी जिना हमें परिशानी क्या हमने बिगाड़ा तेरे बाका क्या हमने बिगाड़ा तेरे बाका केसे पीतल को केसे पीतल को कहें हम सोना मेरे या मित्रावे खुल अता मैं दुना तो नहीं दोना ता नहीं दोना मेरे या मित्रावे खुल अता नहीं दोना मर मर कर ये गुजारी जिन्दडी बिगल बिगल ये समारी जिन्दडी मत कहो इसको हमारी जिन्दडी मांगी है खुजा से ये उधारी जिन्दडी हाई जिन्दडी वे यारो हाई जिन्दडी कैसे कैसे रंग ये दिखाए जिन्दडी तुम्हे जिन्दडी की इस चिन्दडी की भीड में न खोना तुम्हे या मित्रावे तुर अचा न यो दोना ओ न यो दोना ता न यो दोना मेरे या मित्रावे तुर अचा न यो दोना इस अचा न दोना मेरे या मित्रावे तुर न में मेरे या मित्रावे विर्यया मित्रावे तुर न मोर्णा अच देखो इंटर्वी में किसकी लॉट्री निकलती है यार आज इंटर्वु में बड़े अजीब है सवाल किये अरे मेरा नोट पकड़ो है कोई है बड़ी बेल हाज है आप मैं बार बार चिला रहा था आप अपने पहुंसों मेरा नोट नहीं दबा सकती थी नौकरी मांगने वालों की लाइन में बैठी है और अकर ऐसी है जैसे किसी सेट की बेटी है सुनिए I'm sorry मुझे मालूम नहीं था दरसल मैं भी नौकरी के लिएन में खड़ा था और वो आखरी नोट था जिससे आज का खाना चलाना था और आप जानती हैं नौकरी देने वाले इंटिव्यू के वक्त हमारा चेहरा देखते हैं पेट नहीं देखते हैं साप आपके बेल तयार है एक रुपया जाने दो यार भूख भी नहीं रही और पैसे भी नहीं सुनिए I'm sorry लगता है आज यहां इंटिव्यू नहीं बदकिस्मत लोगों का कॉमपटिशन है और उसमें जीता कौन मैं जी नहीं मैं छोड़िये इन बातों को यहां रुकने से कोई फायदा नहीं जिसको नौकरी मिलने थी मिल गई चलिए मैं आपको घर छोड़ देता हूं देखिए अगर आपने इंकार किया तो मैं समझूगा आपने मुझे माफ नहीं किया चलिए सलाम जी सतनाम से रिवाए गुरू लाए बाई बंद कर लाए यार दिन्दा सहुवत बाकी कहो गोलू मिल गई चुटी जेल से कामले साथ जेल में पर्मनेंट तो आपने रहना है मुझे नहीं पर वही बता मिल जी बात दरसल यह है कामले साथ के आपकी जेल से बाहर आने का बड़ा ही अफसोस हो रहा है ओ यार अंदर और हम बाहर दो दिन के बाद उसके साथ ही बाहर आते तो यारी यारी होती ना कहो तो फिर से अंदर करवाजू अंदर तो अब जल्दी आऊंगा कामले साथ लेकिन अकेला नहीं तो तीन को साथ लेकर वो कलठे यह बादने बताऊंगा पहले तो मुझे एक विश्वास खाती से मिलना है विश्वास खाती और हम क्या कह रहे हो हम तो बड़े सिध्धानतवादी पुरुष है ओ बाओ ऐसे पुरुष का तो मैं बुरुष बना देता हूं जो अपना बन के छुरा घूपे अरे अचल सर्मा नाम है मारा जी सर्मा बिग जाएगा मगर चूटी कवाई कभी नहीं देगा शर्मा जी इसमें शर्माने की क्या बात है अरे जितना रुप्या चाहिए मुझे से ले लो पर हमको ये दस दो कि तुमको खरीदा किसने हैं शार्मा जी, तोस्ती के नाते छोटी सी भेंट लाया हूं इंडिया की बेस्ट विस्की है दोस्ती की बहुत अलग है, इस डिपरेंट सबजेक्ट ये तो भेंट है, गिप्ट इस गिफ्ट आप्टर रॉल ना तो लगाओ फिर एक पैट उसने मुझे बहुत सराब पिलाई फिर? फिर मैं भाव को क्या फिर? फिर क्या? फिर मैंने उसे आपके बारे में सब कुछ बता दिया ब्लाडी फूल? नह, नह, ब्लाडी इमोशनल एक्स्प्लाइटेशन पुखराज इस इमोशनली एक्स्प्लाइटेट महाशाय को हमेशा के लिए तैखाने में शराब में डूब हो दिया जाए वो तो ठीक है सेट जी लेकिन आज विश्वनाथ बहुत जोशक घरोस से बाहर आएगा और आते जरूर हमारे लिए कोई कायमत ढाएगा एक पर उत्री विश्वनाथ फिर कभी वापिस नहीं आते को लूब भीया अच्छड़ पहन बड़े देश बग जेल हो आएगे उनकी तो इज़त कोई नहीं कटी एक आइडिया आया है मैं बस्ती जाता हूँ उनसे नहीं मिलोगे उसको घर पर ही मिलूगा अपने बस्ती वालों के साथ ओ यह दिखाने के लिए के जेल जाने से गरीब इंशानों के दिलों से उसकी इज़त कटी है के बड़ी है मगर सुनिये ना तो जल्दी से लेकर उसे कार पहुंच चल्ट जैंगो से किरिटी इंतिजाम के लिए इस उनात की बेहन मुन्नी को बाइज़त हमारे सामने पेश किया जाए मा मैं भीया को लेने जा रही हूँ मा लेकता भीया आ गए क्या जही है तुम्हे तौम मा जाए तौम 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 शोर मत कर लर्की चुप चाप चली चल कमीने वर्पाश कमीनो गंदी नाली के किडो मत भूलो यह वुजदेश की बेटी है जो अपनी आन के लिए जान से भी सकती है और जान ले भी सकती है जेंगो तर मत जोल जाल दिवार पे टंगी हुई बंदुकों में गोल या नहीं हुआ करती है क्तुण मुर्ढ ways वी बंदी और्छ घर्ण टाल्श वी बंदी बंदी ॐन्दी क्तुण ॥ amendTrust क्तुण वाद शोचिछ नख लटेँ! विशो लटागे हागे हागे! जयागा देखिए! मίरत को बन्याद को तेखिए, जयागे हो! वोइया... बराभ वो, बराभ! वहाँ, वहाँ मा गाया, मा मा, मा, मा मा? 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 G.E.M.K! अभी भी चार गोलिया बाकी है दो तेरे गंदे दिल को चीरने के लिए और दो तेरी मकार खोपड़ी के पार करने के लिए देखा जोजाल जी सरकार तलत्तवा पंची शेर के जंगल में शेर कोई चोच मारने आया है लेकिन हम तुम्हें मारेंगे नहीं वे शोनाद क्योंके हमें तरफ है तुम्हें तरपाने की जिल्दा रखके तुम्हें जलाने की जीनके की एक उंगली का इशारा किसी घमंडी का कितना सतनाज कर सकती है वो तुम अच्छी तरह जानते हो और वाकी रहे तुम्हेरे अर्मान इनकी पिस्तौल बतौर निशानी खजाने में जमा कर ली जाए और इनसाफ की ऐसी खातर तवादो की जाए कि जिन्दा रहे भी लेकिन ना के बराबर और ना कितना बड़र और वल्डार तर तर प्रॉफ़र फड़ लूढ, हुआ लूऑ फट लूए हुआ लूँ पर अज़ लूख, लूज लूए हुआ लूऑको लूगीत लू़ लूए क्वळ लूग कि अज़िए कि मिरे विश्वनात की जंदेगी बनाए रखना वो जिस बदले की भावना में कूट पड़ा है वो बहुत खतरनाक है उस आग को शांती रखना लॉड शांत पहुत शांत बैठा है तू किसी की दुनिया उजड़ गई और तू देखता रहा दुनिया को जगाने वाले भगवान आज मैं तुझे जगाने आया हूं मैं तुमसे प्रामिस करती हूं लॉड अगर आज विश्वनात उन बेड़ें से बच गया तो सोनी सिगरेट शराब सारी बुरी आदत ही छोड़ देगी और एक नेक इंसान बन जाएगी बहुत बुरा आदमी बनेगा विश्वनात बहुत बुरा आदमी मैं तेरी कसम खाकर कहता हूं भगवान तेरी कसम उसे मेरी जिदगी से कभी मत चीना मेरा सब कुछ चीन गया है उन लोगों मेरी मां को मुझसे चीन लिया है मेरी मां को मां मा! अपता मा! अपता मा!! मोथी! मोथी! Go get it! लेगेखे आ, मोथी, बहुँदेखे! किछ आशरवाद किसने दिया? आप? आपने cricket खेरना कपसे शुरू किया? चलिए इसी बाहने मुलाकात तो होगी, लेकिन आप यहाँ- यह हमारे किसी फ्रेंड का मंगला है आपको लॉकरी मिली जी नहीं फिरहाल गुजारे के लिए कमिशनर साहब और दो एक घरों के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता हूं आप कहां रहते हैं एक लॉज में सुक्सागर नाम है उसका मगर दुखों से भरपूर चलो यार बॉल कर देने आए घर में ही गुसा है यह मेरा दोस्त है मैं चलता हूं कौन था वो हमारे ही तरह एक तक्तीर कमारा मुन्नी फिर वोई बात है अच्छा तुम्हारे भाईया का गए भाईया ने कहा था कि आज एक बहुत बड़े बिजनिस के लिए जा रहे है मती पहलवार चलो पाबाजी कित्या विश्वनाथ विश्वनाथ नहीं विए अंग्रेजी ना को बाशाओ जब आदमी का कारिया करम किरिया करम बन जाता है तो अंग्रेजी नाम रख लेती है अला ते फिर बलाव अनना नू खेरो लगदा है विए न साब कोर्त पस्या व अरे भाई वियन साब ओ भाई बार आजाओ देखो ते सई पूरे शहर से चांट चांट के लाया हूं चार आदमी चटे हुए हैं घुटे हुए हैं बदमाश हैं किसी शरीफ आदमी के साथ काम करना चाहते हैं कि मैं आप पही ले हमने ओ भाई साब जी कर दो तक दो हैं कि अ हुआ है कि अज़िए नंबर एक रिवोली गूंगा है है लेकिन गोली चलाने में नंबर एक है ले अपने राद देखाने दा बंदोपस्त हो गया है आजे नंबर दो तालब ताला तोड़न चे मार वो ताला चाहे जेल दा हो चाहे बैंक दा एनू कोई शर्म नहीं ले भाई फड़ कि कि अजय तेरी ते माही ऐजे नंबर तिन न अपनी मान दा खायशने बल पुतर तो कमाल दा आदमी जे अधी शफाई जादू मिस मेरेजम अपना टिजम ओ कोई दिखा वई तेरे सब के जाओं हो बले बले देख लिया वई है बाबू राओ पल्वान ओ दमाग कठते ताकत जादा अला दिन्द चराग भी छटी यह उलाद क्यों सारे फिट ना मेरे साथ काम करने की बचे मोतिया वाली सरकार जब तुस्वी वकील थे तो आपने इन लोगों को से ठू के पंजों से बचाया था अगर आप मेरे साथ हैं तो मैं आप लोगों के साथ हूँ फिर इतना समझ लीजिए बंबई के सारे मुझरिम सेठ अपने हाथ में है सेठ जी रुस्तम घड़ी वाले का मेसेज आ है वो कल रात वर्सवा भीज के बंगले पर होने वाली पार्टी म बीस लाग रुपे लेकर पहुंच जाएगा चुबहूं लाभं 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 और जश्टन का द्राव हो चुका है धंदे पर शक्नो इसलिए जश्ट में बंबई की मशूर हस्तियों को शामिल किया जाएगा और इस चस्ट में विश्वनात की माश्यू का सोनी डांस करें क्या करेंगी एक बुरी खबर और है वो यह कि वो सोनी को डांस के लिए मजपूर करेंगे कोई बात नहीं सोनी डांस करेंगी फिर जो बोले तो निहाल साथ स्रिया काल भाई नहीं विश्वनात मैंने यह सब छोड़ दिया है मैंने जी इनके को मना कर दिया सोनी वैसे तो मैं तुम्हारा कोई सहारा लेना नहीं चाहता है मगर आज की रात तुम्हारे डांस की आखरी आइटम होगी और मेरे धंदे की पहली क्या यह तुम्हारा आखरी फैसले है क्या तुम्हारा आखर जाईटम्हार लेपाइब बामी आखरी फैसले हेसे जी आखरी बामी अर्मारा ऊखरी आखरी बामी आखरी पैसले है बिवाशा आचिपरी की मर आणी बिवाशा आचिपरी की मर आणी हुकतम आशा बिवाशा चेरी की ऐसी कहाणी बिवाशा आचिपरी की मर आणी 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 विवाशा आच मिलंगा दिल में समंगा परदे उथा जाजबता जय परदे उथा तिरे नेरा होगा वादे विवाशा आच करेगी परदे विवाशा आच करेगी परदे विवाशा वाल झाल कि जिसके जिन्दगी में तुमने अंधिरा किया है मेरा नाम विशुनात है वैसे अगर आप चाहें तो मुझे वी एंज साहब कह सकते हैं आपका कार्ड मुझे मिला है क्या चाहिए आपको तुम्हारा सरवनाश चाहबाश आशिरवाद लिने फिर कभी आउंगा फिल्हाल उस बैग में रखा बीस लाग प्लैक का रुपया मुझे चाहिए अगर मैं नहीं दू तो नो फाइट्स मैं तुम्हें गोली नहीं मारूँगा मगर उस गोली चलाने वाले को मना भी नहीं करूँगा इंपोर्टिट पिस्टल है आवाज कम करती है इजजत जादा उतारती है दीना बैग लेलो क्यों अपनी शक्ति भंग कर वाए यह लीजी और जाइए जी इनके यह धंदा मैंने तुम्हारे यहां से शुरू किया है और तुम्हारे यहां ही खत्म करूंगा इसे मेरी बोहनी समझना अब है दोड़ गूड़ फॉर एल्थ जान दे वेल्थ आरे हैं तो वेल्थ इस है तो ब्सक्ति आपकी तारीस फादर गुग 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 कुंड़ा है तरली आपने हमारा कुंड़ा पीस लाह का एक ग्लास विश्वनात, आया था और चला गया पख़रो जाने दो, हमारा तो थोड़ा सबाल गया लेकिन हिंदुस्तान का सबसे इमानदार घमंडी आज मुझरिमों की लिस्ट में आ गया इसलिए विजय उसकी नहीं, हमारी हुजी बाप रे, कितना बड़ा बंगला है भाईया के मालिक तो बड़े दिलवाले हैं हाँ मुन्नी, बहुत बड़ा दिल है उसका, बहुत बड़ा दिल जिन्दगी हम उससे मांगते रहे, उसने कुछ नहीं दिया और जब हमने छीनना शुरू किया, जबटना शुरू किया तो सब कुछ मिल गया मुन्नी गाड़ियां, बंगले, ऐशो आराम के हर चीज आज क्या नहीं हमारे पास मुन्नी, क्या नहीं हमारे पास मा ओ, इस खुशी के मौके पे रोना धोना शुरू कर दिया मुनी मैं तो चार साल का था जब मेरी मा मर गई मा मर जाती है उसका अशीर बात नहीं मरता खुश रहना तो अदास नहीं होना थे होना थी ठाके ना तीना के दिना आते हो आप अधन जिंगे आया बबुजी मुन्डी को उसका बैट्रूम दिखा दे आओ बिटिया सामने कमरा जल दिजा गुलू पापा सोनी नहीं आई और यार उसने आने से साफ इंकार कर दिया और मैं उन्हों बड़ा समझाया कि हमारी लडाई जीम के और उसकी पार्टी के साथ है पर वो तो वकीलों की तरह बात करती है और तुमें मुझरिम समझती है गुलू पापा मेरे नसीम प्यार महबत लिखाई नहीं है यह तो वक्त वक्त की बात है के सोनी आज अच्छी बनगे और विश्वनात बुरा बहुत बुरा हां हां अ जुनिये ट्रक बोच चल पड़ा है एवर्धिंग इस बाइंग कि आए आए विश्वनात जी मैं बड़ा केटप बदल दिया है जिस सेटप भी बदल दिया है मतलब मतलब धन्दा काईए नंदर में क्या मदल कर सकता हूं आपकी जी मुझे एक करोर रुपय चाहिए एक करोर जी हाँ एक करोर वो भी कैश वो भी अभी अभी परकुदार एक करोर में कितने जीरो होते हैं कागस पर लिखना आता तुम्हें लिखना भी आता है और गिनना भी आता है विश्वनाथ दाड़ी बढ़ाने से कोई डाकु नहीं बन जाता मेरी तरफ देखो 25 साल से बगार दाड़ी के लोगों को लूट रहा हूं तो सुनिये ठीक 35 मिनट पहले आपका नौ करोड का स्मगलिंग का सोना गोवा से ट्रक नंबर MRT 3650 पर रवाना हो चुका है करेक्ट है करेक्ट और ठीक आने पर पहुंच भी जाएगा यहां लेकिन रुकवाया भी जा सकता है अगर इस वक्त मैं पुलिस को इतला दे दूं तो नौ करोड का स्मगलिंग का माल पकड़वाने पर सरकार मुझे बतौर एनां 10 पसंड के हिसाब से 90 लाक रुपे देगी और साथ मे विश्वनाथ तुम अकल बंद थे लेकिन हो नहीं तुमने इतना भी न सोचा कि पुखराज जैसा स्मगलर जब खाना भी खाता है तो थाली के नीचे भी पिस्तॉल रगता है सोचा फिर भी खाफ न खाया खाया थोड़ा खाया इसलिए मैं अपने आदमीं से कहकर आया हूं कि अगर 15 मिनट के अंदर वापस न लोटू तो समझ लेना मैं नहीं रहा और फिर तुम लोग पुलीस को पूरी इत्तला देकर 90 लाक रुपे का एनाम आपस में बांट लेना मेरी मौत होगी उन्हें 90 लाक का फाइदा होगा तुम्हें 9 करोड का नुकसान साथ में खून का इल्साम हलो हलो अब विश्वनाज जी आप जिन्दा है या मर गए मेरा मत्मल है माल मिला या गोली लाइए बेरा टेलीफोन है पापे सेट अभी कुछ सोच रहा है दस मिनड़ बाद फिर पता कर लेना नहीं तो 90 लाक तुम लोगों कहे ही जत नाम जलवाएगी मानगे विश्वनाथ तुम्हारे दिमाग को लाइए वक्त कम है मिल जाएगा बरोसा रखो तिजोरी की चावी मेरी बीवी के पास है और इस वक्तों घर पर नहीं है खैर इसका भी बंदोबस्त है मेरे पास तालीब तो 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 तीन बार आप कहिएगा वी एन साहब वी एन साहब वी एन साहब वह समझ जागा कि माल लेकर चला गया है यह हमारा कोड़ वर्ड है गुट नाइट वी एन साहब वी एन साहब वी एन साहब जिएक या उन साहब पर पर कोड़ की यह वी इस फीटीन बाएगरू नथ गय, ओबाइज जल्दे कुछ भार, कुछ भार, फस। पूरा बीस लाख रुपया आए सुनावाला फिलाले बीस लाख अपने पास रखो जब जरूरत पड़ेगी मंगवा लूंगा उकुसम खुदा का हमको तुमर येसा एत्मार वाला आद्वी मंगते वो जीन की येसा बाइमान पाड़ी बिलकुल नहीं मंगते यही तो हमारा मत्मल है बाई कि अगर मिल जाए अकल-मंद और दौलत-मंद तो कर दें दुनिया की दुकाने बंग हाथ सोट। क्या मत्मल हुआ हाथ मिला ओ ये सोनावाला का जुबाने हम तुमना जुबाने का सोनावाला समझें आई तक जीन की किसी भी बाड़ी की किसी भी दुश्वर के साथ बिलने के ही मत नहीं तुम पुख्राश को मेरे पाज भेज़ दो ठीके सेड़ जी अरे बरी नॉंसेंस गई ओन है नॉंसेंस गोलू गवा सेड़ जी हमारे पंजाब में हर खास मौके पर हर खास आदमी के आने के स्वागत में दर्वाजे पर तेल डालते हैं इसको कहते हैं तेल चोना क्या संदेश है लाआज जय है बनी चैट जी मेरे घर में अलमारी है उस अलमारी में एक बंदूख है और उस बंदूख में गोली है और उस गोली पर एक लिखा हुआ है जी एन के अम मैं सोचता हूँ कुछ अलमारी को क्यों खोलूं आप शरीप आदमी है चुपचाप मुझे बता देंगे किस वक्त सोना वाला कहा है वार खुदार प्रशीर लगे दर लगे आगे मुलगवा, पंदूग जैसी नाजुक बश्टू अलमारी में रखने के लिए नहीं होती है यह मैं से निकाल कर सीने बरतान देने के लिए होती है पाजी ले गए आप हम है तुम्हारे बाप बाप नहीं माई के बाप तुम हमको धंकाता है नहीं जैट हम तो तुमको समझाता है अब बताओ कौन है किसका बाप हम था है और रहेगा क्योंकि हम महर्दी वाली को बच्चलों को पटाके वाली पिस्टोल देता है यह भी वह किसी को फुषाता नहीं दुष्ब खुष्च फुष्च जाता है इज हम आप यह बास्तार काली नहीं देगा नहीं देगा तो यहिए मान था गिरिवतारी चलो और उसमें बुरा मानने की क्या बात कानडो में तो हके रड़ा होती रही और हमेशे ही होती रहेगी लेकिन कानड़ जो थे वह और अगया टाकत जो थे वहाए अगे बढ़ति रहे और कौरों जो थे, वो कम होते रहे, पांडों जो थे, वो आगे बढ़ते रहे, कौरों जो थे, वो कम होते रहे, इस तरह एक एक करके, सारे कौरों खत्म हो गए, खाली दर्योधन रहे गया, अब जो रहे गया, तो रहे गया, उसमें मैं क्या करूँ? तोना वाला कि ये मजाल के हमासर घद्दारी करें तुम देखते रहा बुखराज एक दिन विश्वनात और उसके साथ ही हमारे घर में पाली भरेंगे जरूर भरेंगे इसी दन में पैरा देंगे देंगे वो उल्लू के पठ्थे जब तक हमें सलाम ही नहीं करते हैं हमारे नाम भी जियनके नहीं मैं कहता हूं साथ कि आपको सिर्फ करें उन्होंने हमारा तमाशा जी एनके तुमारा है तमाशा हमारा है तमाचा आप ठरक देखिया ही पचला सुना वाला जी एनके सेट का नाम सुना है हम उनके साकेटरी है भाग तो तुमारे खुल गए लाला जी एन के सेट के पिताजी का शराद है थोड़े से लड़ू चाहिए हुकम की जी कितने चाहिए यही कोई तीन लाख तीन लाख पागल हो गया है रामबराम सारे फेक्ट्रियों को आड़र देद लूगा खुजी गीन लिजे हुजूर पुरे तीन लाख लड़ू है क्या कहा आपने? मैंने नहीं कहा था हुजूर उसने कहा था कि यह लड़ू आपके घर किसी सूरत पहुची जाने चाहिए ठीक से कहो क्या कहा उसने? मेरे रामबराम मैं तो ठीक ही कह रहा हुजूर कि ये लड़ू खाल इस घीक है आपके पिटाजी की शराज के लिए बनाएगे, क्या बगता जानता है, जानता है, सेज जी के पिटाजी भी जिन्द है और अपने गाउ में है, कैसी बाते कर रहे हो, बला वो कैसे जिन्दा रह सकते है, जब ये तीन लाग लड़ू उनके शर पर राम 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 पर राम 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 Excuse me, आपका नम Soni है? जी मैं आपके की घर से आ रही हूँ, मैंने नम लिली है, मुझे बोलु गवाने भेजाए विश्वनाद को GMT की आदमी ने बहुत ला रहा है क्या? जी हाँ, वो हमारे वर्सोवा शैक में भ्योश पला है प्रीज, चल्ले चल्ये, चल्ले एक मिनट आप यह ठहरिए, मैं भी आई सुनिये, मिश्वनाद कहा है? जरा इंतिजार तो कीजिये सुनू, बच्पन से जवानी तक तुम जैसे किस्तों से खेलती आई है जरा जरा आज करेगी मन मानी आज सानू भी दस्सो क्यड़ा डांस है मलांग, आप अपे करदे बासे दर्वाजा बंद कर दार एंग इंग डप इंग हल आम तर चका टूर गर टूर वह! करे दो, कि भी नाहीं! करे दो! वहws! स्व meerाः! कोई नवाब, तुमारी शनाब और तुमारे कबाब, तक्स पे आप पत्रो जलतु जलालतु, एस गेंडे पलवालतु टालतु, तक नाम जरिवाए गुरू मेरे स्टेंडर्दा नहीं है बाबू राओ उतार ले अपना चाओ बाओ झाल पहाल, मैं शाबज पहलवान, पहला पहलवाना जीदे खोपड़ी देखेजा है गुलू पापा, मैं सब आज तही अज़न नहीं हुआ तू फिगरना करता है नू इना दीस ललकार था जवाब असी होना देख कर देगी उसके गांगे बस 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 तुभारी मती मारी गई है जी अनके दुनिया का बड़े से बड़ा साया भी छोटे से छोटे दिये के सामने भाग खड़ा होता है और फिर तुम तो बिजली से टक्राने की बाते कर रहे हैं मुश्वनात और बिजली कुछ पानवान खाएंगे आप घास पत्ता खाने के आज़त नहीं है मुझे सुना है आजकर आप जियनके के खून के पैसे हैं हर खून का पैसा होता तो गोलियां इसी वक्त तुम्हारे जिगर के पार होती मगर मुझे तो सर्फ एक ही तड़प है तुम्हें तड़पाने की जिन्दा रखकर तुम्हें चलाने की विश्वणार्थ का वो हें एमान दारी और शचाहे पर भाशन देने वाला विश्वणार्थ तुम्च चुका है पुच चुका है राख हो चुका है अब बताओ विश्वणार्थ किसी इसका नाव है जली को आख कहते हैं बुझी को राक कहते हैं जिस राक से बारूद बने उसे विश्वनात कहते हैं मैं भी तुम्हें सिर्फ एक ट्रेलर ही दिखाने आया था लेकिन याद रहे जी एन के ये लड़ाई तुम्हारे और मेरे बीच है दोबारा फिर कभी ऐसी हरकत हुई तो वी इन सिर्फ मुझरिम ही नहीं बलके कातिल भी कहलाएगा अपने बच्चों से कह दो ये गनमैन विदेशी है और सिर्फ यही भाशा समझता है इसलिए खामोश रहना ही बहता है चलो भी बोली फॉलो अपने बच्चों से कहाँ वाँ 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 A for apple, B for bat, and... वाँ बच्चो आज की ख़ास खतम रोजी मैं जरब चशज जारी, तुम जरब बच्चों को सब्ल्ना सुनि क्या बात, आज कल आज आप रोज चशज जाने लगी है किसी की कुनाहों की माफ ही मागने सुनि मैं यह कहने आया था कि मुन्नी अब अस्पताल से घरा आ गई मुझे मालूम है सोनी यह वो दोनों परोब चल सकती है जो चल नहीं सकते थे वो चलने लगे हैं और जो चल सकते थे डग मगा कर गिरने लगे कि यह तो वक्त बताएगा वक्त किसका एक मुझरिम का वियन सहाब एक मुझरिम का वक्त अच्छा हो सकता है लेकिन उसका अंत नहीं और उस वक्त तक सोनी आपसे बहुत दूर जा चुकी होगी बाइब मां सोनी ने जो कहा क्या ठीक कहा कि मैं मुझरिम बन क्या हूं मेरे पाउंट डग मगाने लगे नहीं माने तुम्हारा बेटा विश्वनात कभी मुझरिम नहीं बन सकता है मैं तो यह ना चाहता है कि विश्वनात अगर चाहे तो उन से तेज रफ़ता दोड़ सकता है बस मुझरिम अब ठीक हो गयी हमां तुम यहीं से देखना कि विश्वनात अपनी मुनी की शादी इतनी धूमधाम से इतने शान के साथ इतने बड़े घर्मने करेगा कि अरे हा अब तो मैं चल सकती हूँ, दोड सकती हूँ, लेकिन तुम्हारे पास पहुचने के लिए तु मुझे उड़कर आना पड़ेगा, और मेरे पास पंग तो है नहीं। हाँ, हाँ सिधार्थ, मेरा भी मन बहुत चाहता है कि उड़कर… कौन था ये? जी, जी वो… कौन था ये? सिधार्थ… क्या करता है? बेकार है… तुम उसे प्यार करती है? क्या वो तुम से प्यार करता है? जी हाँ, मैं भी उसे प्यार करता हूँ, मगर आच्य नहीं, उस वक्त से जब उसका वो वक्त ये वक्त नहीं था, जब वो मेरी तरह बेरोज़गार और बेसहरा थी वो बेरोज़गार थी मगर बेसहरा नहीं थी उसका भाई विश्वनात कल बेजिन्दा था और आज बेजिन्दा है देखिए ना आज की विश्वनात को मैं अपनी कुरसी पर बैठने के लिए भी नहीं कह सकता मेरी कुरसी पर बहुत धूल जमी है साथ फिर बे तुम खौब देखते हो उन मखमली सोफों के उस लड़की के जिसके एक इशारे पर लाको करों के जमीन जादाद कारे बंगले हासल की जा सकती है उसकी हैसियत आपके महेंगे सूट से महेंगे इतर की खुश्बू आ रही है मगर उसके अंदर चुपे आदमी से पैसे की बद्बूआ रही है विश्वनाथ साहब मेरी हैसियत मेरी हैसियत का अंदाजा आप मेरे कपड़ों और मेरी जोपड़ी से लगाते हैं तो फिर मैं आपकी हैसियत भी समद गया और ऐसी हैसियत वाला से मैं बात तक नहीं करना सद्धार्थ मेरे दोस्त कि मैं समझा था कि विश्वनाथ मर गया तो सारी दुनिया मर गए मगर आज तुम्हारे इस अभिमान में मुझे कितना भिमान मिला है मैं तुम नहीं जानते सद्धार्थ इस महेंगे सूप में छिपए आदमी का मन बहुत चलनी हुआ है बहुत चलनी हुआ है सद्धार्थ मुन्नी एरा एक लौता ख्वाब है और लगता है आज मेरा ख्वाब पूरा हो गया अलो मुन्नी अरे वह जेवर वाले देवराज आया है नहीं हां भाइया सब पहुंच गया साड़ी वाला टीवी वाला जेवर वाला फ्रिज वाला लेकिन भाइया आप इतना खर्शक क्यों कर रहे हैं मुझे इस अब कुछ नहीं चाहिए लेकिन बूशे तो चाहिए नहीं गोलू पापा आखों में 24 घंटे रखने पड़ेगा नहीं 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 आज मेरी बेहन की शादी है बहुत से दोक्तों हम पहुच भी गया होगे अधर मेरी बेहन को इस एक्सरेन का पता चलगे नहीं डॉक्टर तो मैं उस अच्छी तर जानता हूँ वो यह शादी भी नहीं करेग किसी को क्या मालूम विश्वनात को नजर आथा है यह नहीं मतलब यह हम एक बार पिर जूट का सहारा लेना होगा आज की सारी रात हमें अक्टिंग करनी होगी डाक्टर साथ लोगों के सामने विश्वणात की आँखें कि आप और मैं बन कर रहेंगे गुली ठीक कहता है मैं आपकी आखोंसे देख सकूँगे डॉक्टर आप मेरी मदद करेंगे दॉक्टर क्या लग रही हैं मेरे डाले दूहला देखेंगा तो पागल हो जाएगा भाया देखेंगे तो पैचान भी नहीं सकते अरे यह कैसे हो सकता है कि भाया अपनी बैहन को न पैचाने वाले भाले यह बैं दस रूप क्यों ने बदले क्यों गोला बाबा अरह यह कुछ पिल्मों में कुम्ब के मेले में बाई बैन दोड़ा ही बचड़ गया है कि हाज से 20 साल पहले सेज जानके लागा दी मुन्नी मुन्नी हमें भी तो सजना सवरना पड़ता है न वो कमभाख टेलर ने सूट सिलकर ही नहीं दिया मुझे हम क्या करते हैं और वैसे तुम कौन सी सब्सक्राइब मुन्नी क्या सजी हुई है विश्वनात देख तो तहीं किनी सोनी लग रही है अपनी शादी की लाल साडी में नहीं तो क्या हरी साडी में लगे गूलू पापा कमाल करता है तो भी और यह साडी आखिर अपनी बहन को द सब्सक्राइब करते हैं यह सब सजावट कैसी है अरे ऐसी सजावट तो राजे मारा जाओं के कार भी नहीं हो सकती अरे तु देखता तो मदा आ जाता मैं तुझे सुनाता हूं नहीं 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 रहने थे सुनूंगा तो और भी जादा दुख होंगा क्योंकि देख नहीं सकता ना शएर में आखों की बिमारी फैली है ना विश्वनाथ की आखे भी आगें मैंने उसे खालत चश्मा पहनने को गहाँ भाई अपना सिधारत क्या ज़ात रहेँ और वह वा सिधारत वह आपकी आंखों का चक्कर यह वह मैंने सब बतादिया जिया हां वह आखों क हाँ हाँ ८ेरे भाई मेरे दोस्त ऐस बाई भगवान तुम्हारे हर तमन्ना अ हर खाब पुरा करें यह अपनी नद्धीस बेहन है न मुझत हम इस खुशी के मौके पर प्लीज यह मौका ही कुछ अजीब होता है सिद्धाद को भूशी भी होती है रोना भी आता है प्राइवेट प्राक्टिस में आदमी इतना बिजी और इतना टेंस हो जाता है कि आदमी को आदमी की सुच-बुच नहीं रहती है बात ऐसी है हज़रद कि शादी ब्या का मौका ही एक ऐसा मौका होता है जिसमें सारे गिले शिक्वे दूश्चा पिर भी कोई नो कोई किसी ने किसी को शिकायत रही जाती वराद मी क्या करें अरे को थो खुश रखने सकता हाथ कि अदे अधर विश्वानाथ को है वह वह उपर गया है नीचारती होंगा था कि आध अधर यह कौन है कौन है इस कमरे में वन्स इन्हें ब्लू मून कभी कभी खोगा आखें चली गई तौलत आज जाएगी और जान फिर कभी नहीं खोगा नहीं यह सब मेरी बेहन का खोगा आज उसकी शादी है ना यह कैसे हो सकता है कि तेरी शादी हो और मैं ना हूँ सुनी तुम्हें भाया को देखा कितने अच्छे दिख रहें आज हाँ देखा लेकिन शायदो मुझे देखकर भी नहीं देखना चाहते हैं एए खोगा चिलाओ मत कमिश्टर साम नीचे मेरी बेहन के शादी है खोगा तुम्हें चलेगा प्लीज खोगा चला जाओंगा चला जाओंगा मैंसर अपना मालत लेलो नहीं खोगा नहीं खोगा नहीं बिस देखो बिस दखो बिस दखोगा शी अवर्चत तर किसी का राख नगीत देखो हैं तेरह पाउ पर आंगा है सिर्फ अपनी बेहन कादें खोगा एक फ का यकंः झाल आक है कि उसी मैं तुछ ऐसा नहीं करणût vocal tam चलामात, नीचे तुमारे मैमाना हुए सुनो रॉन्स उन्यक और रामन का स्क्राण दिए धन्यक गीप खुशी के गाना अपना दर्द छुपाना है ताओ की खुशी के गाना है जब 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 गुना है तब तब सुसाँ होता है जब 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 की खुशी के अधर है जब जब करता है कि यह मैं की ओर रंगी नजारे मन को चैन आए क्यों दिखे सपने रो सबीरे सच्च वहो न पाए क्यों सोने चान्डी के महलों से खानी हाथ तुझाना है जब जब जचचचच वोना है तब तद ससर होता है अपना देख छुपाना है तो की पुशी ने गाना जब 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 तब जब जय क्यों दूआए झाल झाल जब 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 झालिव चूजो डारे, यप YOUR सोडो डारे, या या नाल, या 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 ना, या या लाला, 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 विशुनात, तुम्हारी आखों की पट्टी खुल गई, अब तुम देख सकते हो आँ, डॉक्टर, अब मैं देख सकते हो खानून भी मुझे अतनी सजा ना दे सकेगा, जितनी खुद्रत न मुझे दी, मैं अपनी पहल की शादी भी नहीं देख सकता, डॉक्टर अब विशुनात, तुम्हे एक बात का ध्यान रखना है कम से कम, तीन चार दिन तुम्हारी आँखों में तेज रोशनी नहीं पढ़ने चाहिए वरना आँखों खत्रा फिर हो सकता है खत्रा अब मुझे अधेरे और रोशनी से कोई फर्क नहीं पढ़ता, डॉक्टर मेरा तो सब कुछ खात्म हो चुगा है सैंक्यू डॉक्टर चाबी लो अब आपकी तवीद खराब है, मैं चलातू चाबी लो विश्वनात मुझे मालूम नहीं था, तुम्हारे आँखे मैं अबड़ से आइसको काबी बाँ अबड़ मालूम याँ अबड़न अबड़न मैं प्रच्वार अबड़न अबड़न आफ़न कि मेचल चाहिए जाए डउक, इजये को वफभी एत नड़े इप Gebивать कि कि ए ए वान्यवी他 कि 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 उश्राज जी इनके तुने अपने हाथों कभी किसी का खून किया है नहीं नहीं मैंने भी नहीं किया है लेकिन आज करूँगा वो भी एक नहीं दो एन एक तेरा एक खोखा का कोखा फैसला तेरे हाथ में जीन के पहले तेरा और करूं या खोखा का खोखा कहा जीन के बददे जीन के खोखा कहा है कोखा यहां है वे शनाथ सेड़ जी के गले में मंधन डालने से क्या फाइदा दूसरों की जान लेने से पहले अपनों की खेरियत के बारे में सोचू बहन की डोली तो तुमने घर से रवाना करती लेकिन ये नहीं सोचा कि डोली दूसरे के घर पहुंची ये सेड़ जी के तैखाने पहुंचा दी गई कि अधी जान की चीजे वां में जाक कर देखो कि सारा खून उतर जाएगा हम आहम टाइस पहुर्ण जोगा तुज़ा जान समाट डालूगा कर दोनों कुट्टों को मिलवा दिया जाए और इन माशा की लाश इनकी बहन और बहनोई को सुहाग रात के मौके पर भेट कर दी जाए कर दोनी दोनी तोनी कर दीछा कर दो कर दो, कर दो, इन्हें प्लू मून कभी कभी कोका का पंजा आखरी कत्र फिर कभी नहीं पंस इन्हें प्लू मून कभी कभी पंस इन्हें हम चे प्राइब ऑ enfants म south इन्हें ऑगा को आखर सुचः कि बम और ती है कर्थ सही ऌwe झाल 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 झाल